Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है और आज हम करने जा रहे हैं Class 4 की worksheet नंबर 112। इस worksheet में हम लोग पाठ्यपुस्तक रिमझिम से इसके हिंदी कार्यपत्रिका को करेंगे, जिसमें पाठ का संदर्भ है स्वतंत्रता की ओर। तो इससे पहले हमने स्वतंत्रता की ओर पाठ पढ़ा है और चलिए अब इसकी पुनरावृत्ति करते हैं, मतलब हम इसका रिवीजन करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? आपने पाठ स्वतंत्रता की ओर पढ़ा और इस पाठ से बहुत कुछ सीखा। तो आइए अब हम इस पाठ को दोहरा लेते हैं। तो यहाँ प्रश्न एक दिया गया है कि निम्नलिखित वाक्यों में आए गहरे रंग के शब्दों के विलोम शब्द शब्दों का प्रयोग करते हुए नए वाक्य बनाइए। तो आप पहले वाक्य पढ़ लीजिए। मैं तो कमज़ोर हो जाऊंगा। ख है, मैं नौ साल का हूँ परंतु आपसे तेज दौड़ सकता हूँ। ग है, यह तो सरासर अन्याय है। और घ है, धनी बहुत सवाल पूछता था। तो यहाँ इंस्ट्रक्शन है कि गहरे रंग के शब्दों के विलोम शब्द, तो विलोम का मतलब समझते हैं उल्टा शब्द। तो कमजोर है तो कमजोर का विलोम क्या होगा? ताकतवर। कमजोर का विलोम होता है ताकतवर। और उसके बाद तेज है तो तेज का विलोम क्या होता है? धीरे। और फिर ए, सवाल, सवाल का विलोम होता है जवाब, जवाब। और उसके बाद है अन्याय, तो अन्याय का विलोम क्या होता है? न्याय। तो इन शब्दों से हमें वाक्य बनाने हैं। तो चलिए इन शब्दों से वाक्य बनाकर मैं आपको दिखा दूं। यहाँ है आपकी worksheet में आए कुछ शब्द, जैसे कमजोर, तो कमजोर का विलोम होता है ताकतवर, तो ताकतवर से वाक्य बना मैं सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। उसके बाद है तेज, तो तेज का विलोम क्या होता है? धीरे, तो धीरे से वाक्य बना मोहन धीरे धीरे दौड़ता है। उसके बाद है अन्याय, तो अन्याय का विलोम क्या होता है? न्याय। तो इससे क्या वाक्य बना कि राजा सबके साथ न्याय करता था। और नेक्स्ट है सवाल, तो सवाल का विलोम क्या होता है? जवाब। तो मैंने सही जवाब दिए हैं। तो ये हो गया चार शब्द और चारों शब्द के विलोम शब्दों से कमजोर का ताकतवर, तेज का धीरे, अन्याय का न्याय और सवाल का जवाब, इन सभी शब्दों से आपने यहाँ वाक्य बना लिए। अब फिर हम worksheet पर चलते हैं। तो यहाँ अब प्रश्न दो है कि बच्चों, क्या आप नीचे दिए गए फलों में लिखे शब्दों में से सर्वनाम शब्द छांटकर उनमें रंग भरना चाहेंगे? आइए अब इन्हीं सर्वनाम शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करने की कोशिश करते हैं।
तो यहाँ हम देखेंगे सबसे पहले कि कौन-कौन से सर्वनाम शब्द आए हैं। जैसे आप देख लीजिए यहाँ पर वह, वह क्या है? सर्वनाम शब्द है। तुम सर्वनाम शब्द है और हम सर्वनाम शब्द है। मतलब सर्वनाम शब्द उन शब्दों को कहते हैं जो किसी संज्ञा शब्द के बदले में आते हैं। तो यहाँ वह हो गया। तो इन तीनों शब्दों में आपको रंग भरना है, कलर करना है और इनसे वाक्य बनाना है, वाक्यों में प्रयोग करना है। तो आप वह से वाक्य बनाइए, आप लिख सकते हैं वह अच्छा पढ़ता है, अच्छा पढ़ता है। वह से वाक्य बना लिया आपने। उसके बाद है तुम, तुम से वाक्य बनाना है तो आप लिख सकते हैं तुम गाते हो, तुम गाते हो, हो गया। उसके बाद है हम, तो हम भी सर्वनाम शब्द है, आप लिख लेंगे हम जाते हैं या हम मेला में जाते हैं। तो इस तरह से सर्वनाम शब्दों से वाक्य बन गया। और उसके बाद देखते हैं प्रश्न तीन क्या है। तो प्रश्न तीन है कि पाठ स्वतंत्रता की ओर का कौन सा पात्र आपको सबसे अच्छा लगा, चित्र बनाकर बताइए और इस पात्र के बारे में कुछ वाक्य भी लिखिए। तो यहाँ आप देख लीजिए कि आपको जो भी पात्र अच्छा लगा हो आप उस पात्र का चित्र बना लेंगे। तो स्वतंत्रता की ओर में आपको कौन सा पात्र अच्छा लगा, जैसे तो इसमें आप अपने हिसाब से किसी भी पात्र को चुन सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप गांधी जी को चुने तो आप गांधी जी का चित्र यहाँ पर बना लेंगे। यहाँ पर आप गांधी जी का चित्र बना लेंगे, ओके। और उसके बाद गांधी जी के बारे में लिखेंगे कि महात्मा गांधी हमारे राष्ट्रपिता थे, महात्मा गांधी हमारे राष्ट्रपिता थे, पिता थे। उन्होंने भारत को आज़ादी दिलवाई। उन्होंने भारत को आज़ादी दिलवाई। ओके, तो इस तरह से आप जिस भी पात्र का चित्र बनाएंगे उसके बारे में एक दो लाइन कुछ वाक्य लिख देंगे। और उसके बाद है प्रश्न चार। तो प्रश्न चार है यहाँ पर, और प्रश्न चार कह रहा है कि सही वर्तनी वाले शब्दों पर, शब्द पर गोला लगाकर उसे वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो बच्चों आप जानते हैं कि हिंदी में वर्तनी सीखना कितना अच्छा उपयोगी होता है, तो आप अपने वर्तनी को सही ज़रूर करें। तो यहाँ हम सही वर्तनी वाले शब्द देखते हैं, तो यहाँ इस्तेमाल है तो ये सही नहीं है, और उसके बाद ये इस्तेमाल है ये भी सही नहीं है, तो ये गलत है, और फिर ये गलत है, यहाँ एक ये सही है, तो इस पर हम गोला लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे इस्तेमाल, इस्तेमाल, इस्तेमाल मतलब मैं घड़ी इस्तेमाल करता हूँ। आप वाक्य बनाइए, इसमें वाक्य बनाना है ना, तो मैं घड़ी इस्तेमाल करता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ, फिर आप हूँ लिखेंगे। ओके, तो आपने इसको देख लिया। अब हम नेक्स्ट वर्ड को देखेंगे। चलिए, इसके बाद है स्वतंत्रता, स्व स्वतंत्रता और समतंत्रता, तो ये भी गलत है और यह भी गलत है, ये सही है, तो उस पर आप गोला लगाएंगे और आप यहाँ लिखेंगे स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता सबको प्यारी है। आप लिखेंगे स्वतंत्रता सबको प्यारी है। इस तरह से आप स्वतंत्रता से वाक्य बना लेंगे। और उसके बाद और एक बच जाता है आश्रम, तो आश्रम में ये आश्रम गलत है, ये आश्रम हो जाएगा, ये सही है, तो ये हो गया आश्रम, आश्रम में संत रहते हैं, आश्रम में संत हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं, आश्रम में संत हैं। तो यहाँ सही वर्तनी पर हमने गोला लगाया और इसको वाक्य में भी प्रयोग किया। और उसके बाद अब है प्रश्न पाँच। तो प्रश्न पाँच है कि नीचे लिखी पंक्तियों में आए कुछ शब्दों में बिंदु लगाना छूट गया है, क्या आप इन शब्दों में उपयुक्त स्थान पर बिंदु लगाने में हमारी मदद करेंगे? तो चलिए हम बिंदु लगाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमें बिंदु कहाँ कहाँ लगाने हैं। तो लाठी लेकर गांधी चल पड़े दांडी, तो गांधी में बिंदु नहीं है तो आप गांधी पर बिंदु लगा दीजिएगा। और फिर चल पड़े दांडी, तो दांडी में भी नहीं है तो इसलिए आप दांडी पर भी बिंदु लगा दीजिएगा। उसके बाद है दिलाने देश को स्वतंत्रता, तो अभी आपने स्वतंत्रता देखा है, त के ऊपर बिंदु होगी तो आप स्वतंत्रता पर बिंदु लगा दीजिएगा। तय करके लंबा रास्ता, तो ल पर बिंदु नहीं है तो आप ल पर भी बिंदु लगा दीजिएगा। तो यहाँ हो गया लाठी लेकर गांधी चल पड़े दांडी, दिलाने देश को स्वतंत्रता और तय करके लंबा रास्ता। तो इस तरह से हमने जहाँ बिंदु नहीं था वहाँ बिंदु लगा दिया। अब यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शन है अभिभावकों के लिए कि बच्चों को देश के स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ी कोई कहानी सुनाइए। और फिर अंत में है कोविड नाइन्टीन के दौरान अपेक्षित व्यवहार कि अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोएं। तो बच्चों ये थी आपकी worksheet और आपने पूरी worksheet की, इसके लिए आपको बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.